नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Government Guru 2.0 YouTube class में। आज के हम क्लास में देख रहे हैं, थंबनेल देखकर सभी आप समझ गए होंगे कि हम किस बात पे चर्चा करने वाले हैं। तो वो है राजस्थान में जो नए जिलों का गठन हुआ है 7 अगस्त 2023 को, उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। और ये वाला टॉपिक है आपके जूनियर अकाउंटेंट, आरएएस या फिर अदर कोई भी एग्जाम है उसमें पूछा ही जाने वाला है। 2 से 3 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। और जो भी 2024 में एग्जाम होने वाला है उसमें तो बहुत डिटेल में आएगा, लेकिन अभी जो आने वाले 4-5 महीनों के अंदर एग्जाम है उसमें है जो आपके यही सामान्य परिचय के रूप में जिलों से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है, नए जिलों के गठन करने के बाद आपके राजस्थान की ज्योग्राफी में स्पेशली फिजिकल Division में काफ़ी जो है चेंजेस हो जाएंगे, तो इसको जो है आपको देखना पड़ेगा। और ये 19 जो जिले बनाए गए हैं इसके बाद जो जिलों की संख्या है वो 50 हो गई है। तो किस तरह से ये टॉपिक में कैसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। केवल आपको एक क्लास देखनी है, इसके अलावा कहीं और देखने की जरूरत नहीं है। केवल यहाँ से आपके जो है एग्जाम में क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी को टाइम को बेकार करें। जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ अपने, ठीक है। चैनल को थोड़ा सपोर्ट करना ताकि मैं ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहूं। और हर और डेली अब मैं जब तक एग्जाम होगा आरएस का तब तक मैं आपके लिए हर 10 मिनट का एक ऐसा कोई भी ना कोई करंट का टॉपिक लेके आऊँगा और 10 मिनट के अंदर आपके काफ़ी सारे फैक्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात करते हैं 19 जिलों की। 19 जिले जो राजस्थान में अभी बनाए गए हैं इसकी जो घोषणा है बजट 2022-23 में जो है माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने कर दी थी, ठीक है। तो इसके लिए एक कमेटी का गठन किया गया था 21 मार्च 2022 को एक कमेटी का गठन किया गया था। उस कमेटी का नाम था राम लुभाया कमेटी, राम लुभाया कमेटी। और ये कमेटी इतनी इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में ये पूछी जाएगी, इसलिए इसका हमेशा नाम आपको ध्यान में रखना है। राम लुभाया कमेटी की अनुशंसा पर जो है अभी जो इस साल 2023-24 का जो बजट पेश किया गया था, 23-24 के बजट में ये घोषणा कर दी थी 17 मार्च 2023 को। 17 मार्च 2023 को घोषणा कर दी माननीय मुख्यमंत्री जी ने कि हमें राजस्थान में जो है 19 जिले जोड़ और बनाए जाएंगे और जिलों की संख्या जो 33 से बढ़कर 50 आपके हो जाएगी। वो कैसे हो जाएगी 50? 33 से, अ, 33 में अगर हम जोड़ते हैं 19, ठीक है, तो ये हो जाते हैं आपके 52। परंतु ये हुए हैं 50। वो कैसे हुए हैं उसका रीजन ये है कि देखो पहले थे पचास, अ, 33 जिले, जिसमें थे आपका जयपुर और जोधपुर। इनका क्या है पुनर्गठन कर दिया गया, इसको बना के इसको जो है तोड़कर 4 जिलों में बांट दिया गया है, तो एक ये जिला कम हो गया, ठीक है। ये है जोधपुर, इसमें को काटकर जो है 3 जिले बना दिए गए हैं। तो इस तरह से आपके जो है 50 जिले बन चुके हैं। अब हम देखते हैं कि क्या जो है परिवर्तन हुए हैं उसके बारे में। ये सामान्य सी जानकारी थी आपको। एक ये चीज यहाँ यहाँ पे ध्यान रखनी है कि सबसे पहले जो है कमेटी, कौन सी कमेटी के सिफारिश पे जो है आ, सरकार ने ये जिले बनाने की घोषणा की है, वो है आपके राम लुभाया कमेटी। ठीक है, देखिए इसके अंदर क्या किया है कि राम लुभाया कमेटी ने बोला आपके 19 तो जिले बनाओ, 19 तो नए जिले बना दो और 3 जो है आपके संभाग बना दो। ठीक है, 3 जो है आपके संभाग बना दो। उन्नीस जिले, उन्नीस जिले की, उन्नीस जिले जो बनाए गए हैं, 19 जिले के बनाने के बाद 33 से बढ़कर जिलों की संख्या हो गई है आपके टोटल 50। ठीक है, 3 संभाग बनाए गए तो संभाग पहले थे 7, 7 से बढ़कर हमारे जो संभाग हो गए अब हो गए हैं 10। ठीक है, तो 19 जिले कौन कौन से बनाए हैं और संभाग कौन कौन से, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो अनूपगढ़ जिला बनाया गया है आपके कहाँ पे, ये देखो ये रहा अनूपगढ़। ठीक है, ये अनूपगढ़ आपके जिला बनाया गया है। ठीक है, तो ये श्री गंगानगर और बीकानेर को जोड़कर जो है उसमें से बीकानेर और अनु श्री गंगानगर में से जिला बनाया गया है। दूसरा बनाया गया बालोतरा, बालोतरा जो है आपके जिला बनाया गया है, ये बालोतरा बनाया गया है आपके बाड़मेर और जोधपुर के बीच के अंदर, इस जगह पे ये देखो। तीसरा बनाया गया ब्यावर, ब्यावर ये देखो आप अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर है ना, इसकी सीमा को छूता है, ये ब्यावर बना दिया। डीग बना दिया यहाँ पर यूपी और हरियाणा के बिल्कुल बॉर्डर पे, डीग भरतपुर में से अलग करके। डिडवाना और कुचामन बना दिया, ये नागौर और नागौर और जयपुर वाले क्षेत्र में से डिडवाना कुचामन आपके जिला बना दिया गया है। थोड़ा बहुत सीकर, सीकर का भी पार्ट लिया गया है इसके अंदर। दूदू देखो, दूदू ये इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दूदू है। किस दृष्टि से, एक तो ये क्या है कि दूदू एक ऐसा है जो कि पंचायत से सीधा जिला बना है। ठीक है, यहाँ पे नगर पालिका थी और नगर पालिका से सीधा जिला बना है। और दूदू एक ऐसा जिला है जो राजस्थान का सबसे छोटा जिला बन गया है। ठीक है, सबसे छोटा जिला बन गया, सबसे बड़ा जो आपके कौन सा है जैसलमेर, और सबसे छोटा है आपके दूदू। तो हो गया ना आपके आंसर चेंज। अब गंगापुर सिटी बनाया गया है कि गंगापुर सिटी दौसा और करौली है ना, करौली और आपके सवाई माधोपुर को जो है इसमें से आपके गंगापुर सिटी बना दिया गया है। जयपुर की हम बात करें तो जयपुर के देखो 4 टुकड़े किए गए। एक तो जयपुर जो पहले था, ठीक है, इसके 4 टुकड़े कर दिए गए। 4 टुकड़े में से क्या गया, जयपुर ग्रामीण, एक तो जयपुर, जयपुर ग्रामीण, दूदू और ये है आपके कोटपुतली बहरोड, कोटपुतली बहरोड वाला, ये वाला जो है आपके बनाया गया है। जयपुर शहर है जो, ये देखो बिल्कुल जयपुर ग्रामीण के बिल्कुल बीच में है। इसी तरह से आपके जोधपुर में भी देखोगे तो जोधपुर ग्रामीण और जोधपुर, ये जोधपुर हो गया और जो बाहर वाला जो है एरिया जो ग्रामीण वाला क्षेत्र हो गया। ठीक है, जयपुर ग्रामीण हो गया, जयपुर हो गया। केकड़ी देखो अजमेर के पास में केकड़ी, जो अजमेर और टोंक से जो है आपके केकड़ी ये बनाया गया है। ठीक है, उसके बाद देखो जोधपुर, जोधपुर की हम बात करें तो जोधपुर ये रहा और जोधपुर ग्रामीण हो गया। ठीक है, कोटपुतली बहरोड मैंने बता दिया। खेड़तल तिजारा, ये देखो अलवर के पास ये खेड़तल और तिजारा, ये हरियाणा टच में है, बिल्कुल हरियाणा की सीमा लगती है। ठीक है, खैरथल तिजारा बनाया, नीम का थाना बनाया गया। तो ये नीम का थाना देखो सीकर से और झुंझुनू से अलग करके नीम का थाना बनाया गया, इंपॉर्टेंट है क्योंकि सीकर को संभाग भी बना दिया गया है। फलोदी देखो जोधपुर के पास ये फलोदी आपका, ये फलोदी वाला बनाया गया है, ये फलोदी जिला बना दिया गया। उसके बाद सलूम्बर की हम बात करें तो उदयपुर के पास में बनाया गया है सलूम्बर, ठीक है, सलूम्बर बना दिया। उसके बाद कौन सा बनाया गया है, फिर बनाया सांचौर और शाहपुरा। तो सांचौर कहाँ पे है? सांचौर था पहले जालोर के अंदर, अब सांचौर को अलग से जिला बना दिया गया, ठीक है। सांचौर यहाँ पे सारे सब इंस्पेक्टर बन गए, आपको पता होगा आरपीएससी ने सबको सब इंस्पेक्टर बना दिया, जिन्हें भी एग्जाम दिया सबको सब इंस्पेक्टर बना दिया अभी 2023 वाले में, 22 वाले में सॉरी, ठीक है। शाहपुरा, शाहपुरा के यह है जो भीलवाड़ा का शाहपुरा है, जयपुर वाला शाहपुरा नहीं है। तो इस तरह से जो है राजस्थान के 19 जिले बन चुके हैं, है ना, 19 जिले बन गए। अब हम बात करें तो तीन संभाग की, तो तीन संभाग कौन कौन से बने हैं नए, तो तीन संभाग संभाग बने हैं आपके। सबसे पहले हम बात करें तो देखो इसमें नीचे बांसवाड़ा को संभाग बनाया गया है। किसको? बांसवाड़ा को जो है संभाग बनाया गया है, जिसमें तीन जिले आ रहे हैं, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा। कौन कौन से आ रहे हैं? डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो ये देखो आप, पाली संभाग बनाया गया जिसमें पाली, जालोर, सांचौर और सिरोही वाले जो है जिले आपके आ रहे हैं, पाली संभाग बनाया गया है, ठीक है। एक नया संभाग एक और बनाया गया, उसका नाम है आपके सीकर, सीकर संभाग बनाया गया। तो सीकर के अंदर देखो सीकर, झुंझुनू, चूरू और नीम का थाना, ठीक है। इस तरह से हो गए हमारे यहाँ पे सात पहले थे, अब तीन और जोड़ दिए तो दस संभाग टोटल हो गए हैं, ठीक है। तो ये थी एक बेसिक चीज। अब इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट जो है हमारा फैक्ट, वो है हमारा फैक्ट क्या है फैक्ट कि नवीन जिलों के गठन के लिए ना 18 पूर्व जिलों को, 18 जो पूर्व में जिले थे, 18 पूर्व जिलों का पुनर्गठन किया गया, जिलों का पुनर्गठन किया गया, मतलब 18 जिलों को तो छेड़ा गया, उनकी सीमाओं में परिवर्तन किया गया है, और 15 जिले के ऐसे हैं जिनमें कोई छेड़छाड़ नहीं की गई। 15 जिले जो है आपके अछूते रहे हैं, अछूते रहे हैं। तो क्वेश्चन आ जाएगा ना कितने जिलों का पुनर्गठन किया गया, वो है 18, और कितने जिलों के आ, की सीमा में कुछ भी परिवर्तन नहीं किया गया, वो है आपके 15। 15 जो जिले हैं वो टस के मस हैं, उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है, ठीक है। तो अब देखो एक चीज है यहाँ पे देखो नीचे वाले इसमें देखते हैं अपन, यह है हमारा राजस्थान, राजस्थान के पास में है आपके पाकिस्तान। तो पहले पाकिस्तान में कौन कौन सा जिला लगता था हमारे राजस्थान का, वो लगता था आपके श्रीगंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर, पहले लगते थे चार जिले। अब एक और जिला लगता है वो है आपका अनूपगढ़। ये देखो अनूपगढ़, अनूपगढ़ जो है आपके लगता है। तो इस तरह से अब पाकिस्तान से राजस्थान के कितने जिले लगते हैं? वो लगते हैं आपके 5 जिले, ठीक है। सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला अभी भी कौन सा है? जैसलमेर। कितना है? जैसलमेर। इसकी कितनी सीमा लगती है राजस्थान की, जैसलमेर की पाकिस्तान से चार सौ चौंसठ किलोमीटर, ठीक है, चार सौ चौंसठ किलोमीटर जो है आपकी सीमा लगती है। और अंतर, ये तो हो गई अंतर्राष्ट्रीय सीमा जिसमें 5 जिले आपके लगते हैं, श्रीगंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, सॉरी बीकानेर और जैसलमेर और बाड़मेर, ठीक है। इसके अलावा देखो आप, इसके अलावा देखो आपके राजस्थान में जो है आपके राजस्थान के कितने जिले हैं जो अंतर्राज्यीय सीमा मतलब राज्यों के साथ सीमा बनाते हैं। तो देखो एक तो ये पंजाब हो गया, आपके राज्य निकटवर्ती राज्य कौन से हैं टच करती है जिसकी सीमा, पंजाब, हरियाणा हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और गुजरात हो गया, ठीक है। तो ये कितने जिले हैं? ये हैं आपके टोटल 25 जिले। 25 जिले जो है आपके अंतर्राज्यीय, अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं। अंतर्राज्यीय सीमा कितने बनाते हैं? 5। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं कौन? समझ में आ गया होगा आपको। अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं 5 और अंतर्राज्यीय बनाते हैं आपके 25, ठीक है, ठीक है ना। अब देखो, अब देखो कि क्या हुआ था कि यहीं पे देख लिख, लिख लेते हैं अपन कि चार अगस्त, चार अगस्त 2023 को क्या है कि मंत्रिमंडल की बैठक हुई थी। किसकी बैठक हुई थी? मंत्रिमंडल की बैठक हुई, मंत्रिमंडल की बैठक हुई और 5 अगस्त को जो है आपके जिलों की अधिसूचना जारी हो गई। 5 अगस्त को क्या हो गई? अधिसूचना जारी हो गई को हम जो है ऐसे ऐसे जिले बनाने वाले हैं। और इसका जो है कानून बना, जो कानून बना, जो विधि बनी, वो बनी थी 7 अगस्त 2023 को। तो ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जिलों की स्थापना कब हुई, तो स्थापना आपके सीधा सा सिंपल आंसर है 7 अगस्त को इसकी स्थापना हुई थी। ये तो मैंने आपको थोड़ी हिस्ट्री बता दी कि 4 अगस्त को तो बैठक हुई थी, 5 अगस्त को जो है अधिसूचना जारी हुई थी और जो है आपके माना जो गया है कि 7 अधिसूचना में लिख दिया गया था 5 अगस्त से कि 7 अगस्त से जो है आपकी ये जिले की संख्या 50 हो जाएगी। तो इस तरह से ये प्रक्रिया हुई, ठीक है। अब देखो हम बात करते हैं, या इसको मैं मिटा देता हूँ। हम देखेंगे जो राजस्थान के जो पड़ोसी राज्य हैं उनसे किस किस जिले की सीमा लगती है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा आ, थोड़ा थोड़ा सा फेरबदल हुआ ही है, ऑब्वियसली बात है, नए जिले बने हैं तो उसके हिसाब से जिलों की संख्या भी बढ़ी है सीमा पर लगने वाले। तो कौन कौन से जिले हैं जो नए आए हैं, कौन कौन से क्या हैं, वो अभी अपन सब देख लेते हैं, ठीक है। तो कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, आप बस वीडियो पे बने रहो, आपका 100% है ना क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं तो वो है आपके इधर ऊपर से चलते हैं, ठीक है। पंजाब, यहाँ लिख लेते हैं पंजाब, ठीक है। तो पंजाब में आपके देखो, पंजाब में आपके देखो श्री गंगानगर लग रहा है, हनुमानगढ़ लग रहा है, कौन कौन सा लग रहा है? श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। तो पंजाब की 89 किलोमीटर की सीमा लगती है, कितनी? 89 किलोमीटर। इसमें कौन कौन सा लगता है आपके? श्री गंगानगर, और आपके हनुमानगढ़, ठीक है। ये देखो, ये श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, ये हनुमानगढ़ की भी सीमा और श्री गंगानगर की। अब यहाँ पे जो है सीमा खत्म हो गई। अब इसके बाद आता है आपका हरियाणा। क्या आता है आपका? हरियाणा। तो हरियाणा में देखो, हरियाणा की सीमा कितनी लगती है? हरियाणा की सीमा लगती है आपके कितनी किलोमीटर? बारह सौ बासठ किलोमीटर। कितनी? बारह सौ बासठ किलोमीटर। तो इसमें कौन कौन से जिले आते हैं देखो, सबसे पहले आपको ये दिख रहा होगा, ये देखो आप, ये तो यहाँ पे खत्म करो। अब ये देखो, ये देखो चूरू, चूरू टच हो रहा है हरियाणा के। ये देखो झुंझुनू टच हो रहा है हरियाणा के। ये देखो नया जिला नीम का थाना, ये नया जिला जो है नीम का थाना, ये टच हो रहा है। उसके बाद आप देखो नया जिला कौन सा है, नीम का थाना, ये टच हो रहा है। ये देखो फिर उसके बाद नया जो जिला है एक और दूसरा कोटपुतली, कोटपुतली बहरोड भी टच हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो खेड़थल और तिजारा, खेड़थल और तिजारा ये भी टच हो रहा है, ठीक है। इसके बाद देखो है ना, खेड़थल तिजारा टच हो रहा है। उसके बाद देखो अलवर भी यहाँ पे टच हो रहा है, यहाँ देखो डीग भी टच हो रहा है। तो देखो आपकी हरियाणा की जो सीमा है बारह सौ बासठ किलोमीटर लंबी है, और लंबी है तो मतलब ऑब्वियसली बात है कि लंबी है तो ज़्यादा जिले टच हो रहे हैं। तो यहाँ पे कौन कौन से जिले टच हो रहे हैं हम उसके बारे में लिख लेते हैं। हरियाणा को हम दो तरह से पढ़ेंगे। एक तो ये देखो हम बात करें हर, हरियाणा से हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ भी टच हो रहा है आपके, जो ये पुराने हैं ना इनको एक तरफ लिख देते हैं। ये देखो हरियाणा के है ना, कौन सा टच हो रहा है, हनुमानगढ़ इस जगह पे, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो चूरू टच हो रहा है, ठीक है। चूरू के बाद हम बात करें तो अलवर टच हो रहा है, कौन सा टच हो रहा है, अलवर टच हो रहा है। अलवर के बात करें तो बात हम बात कर रहे हैं झुंझुनू, तो ये तो पहले भी टच होते थे, ठीक है, ये तो आपके पहले भी टच होते थे, ठीक है। अब देखो नए कौन से टच हो रहे हैं, नए में देखो आप नीम का थाना, ठीक है, नीम का थाना, कोटपुतली बहरोड, ठीक है, है ना, खेड़थल तिजारा, खेड़थल तिजारा, ये भी आपके टच हो रहा है। डीग, तो कितने जिले टच हो गए, आठ जिले। पंजाब से कितने टच हुए, दो जिले, ठीक है। तो पुराने और नए हमने दोनों कर दिया, मैप पे भी देख लिया, तो इसका थोड़ा आप ध्यान रखना। उसके बाद देखो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश के कौन कौन से टच होते हैं अपने, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की सबसे पहले हम बात करते हैं कितनी लंबाई टच होती है, वो है आपके आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर, ठीक है, आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर जो है उत्तर प्रदेश की सीमा टच होती है। अब इसके अंदर देखो उत्तर प्रदेश के अंदर जो है आपके कौन कौन से टच होते हैं, वो होते हैं आपके सबसे पहले तो यहाँ से देखो ये डीग, भरतपुर और आपके धौलपुर, तो केवल तीन टच होते हैं लेकिन आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर है। तो कौन कौन से हैं आपके, डीग, भरतपुर, भरतपुर और आपके धौलपुर।
ठीक है, डीग, भरतपुर और धौलपुर। ठीक है, तो तीन तो ये हो गए आपके, ठीक है, तीन कौन से हो गए, यहाँ तक आ गए अपन उत्तर प्रदेश तक। उसके बाद मध्य प्रदेश बच रहा है और गुजरात बच रहा है। ठीक है, कौन कौन से बच रहे हैं, मध्य प्रदेश बच रहा है और गुजरात बच रहा है। तो इसको मैं मिटा देता हूँ, फिर हम अपन इसी को यहाँ पे आगे देखेंगे। ठीक है, इसी को अपन आगे यहाँ पे देखने वाले हैं। कहीं और जाने की जरूरत नहीं, कहीं और पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है, बस आप ये देखना कि आपका है जो है सारी समस्या यहीं पे सॉल्व हो जाएगी। अब देखो, अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की। किसकी बात करते हैं हम, मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश से कितने जिले लगते हैं, देखो सबसे लंबी जो सीमा है ना, जीके का क्वेश्चन है कि सबसे लंबी जो सीमा है 1600 किलोमीटर कौन सी बनाती है, मध्य प्रदेश। कितने जिले टच होते हैं, 10 जिले टच होते हैं। अब 10 कौन कौन से होते हैं, देखो क्रम से देखेंगे अपन, किससे देखेंगे, क्रम से देखेंगे कौन कौन से होते हैं। 10 जिले टच होते हैं 1600 किलोमीटर। अब देखो यहाँ देखो आप नक्शे में देखो कि सबसे पहले क्या आता है आपके धौलपुर, ये देखो ये धौलपुर आ गया, ठीक है, ये खत्म। उसके बाद करौली, फिर खत्म, फिर सवाई माधोपुर, ठीक है। सवाई माधोपुर के बाद हम बात करें कि कोटा, ये कोटा वाला इलाका आ गया। फिर ये देखो बारह, बारह देखो पूरा टच हो रहा है, मतलब ये मानो कि बारह जो है मध्य प्रदेश अंदर तक आ रहा है बारह में। उसके बाद देखो झालावाड़, ये झालावाड़ का भी यही हाल है, झालावाड़ ये देखो ये झालावाड़ कितना टच हो रहा है, सबसे सर्वाधिक सीमा ही झालावाड़ बनाता है मध्य प्रदेश के साथ, ठीक है। फिर वापस से कोटा स्टार्ट हो जाता है। यहाँ देखो ये, ये वाला जो है ना, ये है आपके भीलवाड़ा वाला क्षेत्र, कौन सा ये भीलवाड़ा वाला क्षेत्र। उसके बाद चित्तौड़गढ़ और ये प्रतापगढ़। तो देखो कितने जिले हो गए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। तो 10 जिले आपके जो है आपके मध्य प्रदेश के साथ सीमा लगाते हैं, सर्वाधिक सीमा लगाते हैं, ठीक है, सर्वाधिक सीमा ये आपके टच करते हैं। तो लिखोगे क्या यहाँ पे अलग से लिख लो, चलो धौलपुर, धौलपुर के बाद हम बात करें करौली, बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे ताकि आपको जो है समझने में दिक्कत नहीं आए। सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर के बाद देखो आपके कौन सा टच हो रहा है, बूंदी टच नहीं हो रहा, बूंदी की तो सीमा यहीं तक है। इसके बाद हो रहा है आपके कोटा टच। इसको एक काम करो, कोटा को इधर लिखो, ये तो तीन हो गए ना, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर। इसके बाद देखो यहाँ देखो आप कोटा, बारा और यहाँ पे झालावाड़, ठीक है। इसके बाद देखो, इसके बाद यहाँ पे लिखो कोटा, बारा, झालावाड़। उसके बाद देखो, उसके बाद कौन कौन से बच रहे हैं, उसके बाद बच रहे हैं आपके क्रम से चल रहे हैं तो भीलवाड़ा, भीलवाड़ा, फिर देखो चित्तौड़गढ़, और फिर बचता है आपके कौन सा, प्रतापगढ़।
ठीक है, कौन सा बचता है आगे फिर प्रतापगढ़, कौन सा रह गया फिर एक, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा, बारा, झालावाड़, ठीक है, कोटा, बारा, झालावाड़, और यहाँ पे देखो ये नीचे तक आ रहा है आपके बांसवाड़ा। तो राजस्थान के जो है दस जिले जो है, राजस्थान के दस जिले आपके मध्य प्रदेश राज्य को टच करते हैं, सोलह सौ किलोमीटर। तो बांसवाड़ा तक जो है आपके धौलपुर से शुरू होके बांसवाड़ा तक, ठीक है। तो क्वेश्चन आ सकता है नहीं करता है, तो वो कौन सा नहीं करता है आप बता देना कौन सा नहीं करता है, ठीक है। अब कौन सा बचता है, अब बचता है आपके गुजरात। कौन सा बचता है, गुजरात। अब बचता है आपके गुजरात। तो गुजरात के कितने जिले टच करते हैं, गुजरात को करते हैं आपके कितने जिले, छह जिले। कितने किलोमीटर की लंबाई है इसकी, इसकी है एक हजार बाईस किलोमीटर। तो गुजरात को छह जिले कौन कौन से टच करते हैं वो देखिए आप। ये देखो आपके बांसवाड़ा टच कर रहा है, क्या कर रहा है आपके टच, बांसवाड़ा टच कर रहा है। उसके बाद देखो डूंगरपुर टच कर रहा है, फिर आपके उदयपुर टच कर रहा है, ठीक है, फिर सिरोही कर रहा है यहाँ तक। फिर देखो ये नया जिला सांचौर, पहले ये जालोर में आता था, अब देखो सांचौर, सांचौर के बाद देखो ये बाड़मेर। तो कितने जिले टच करें, छह, एक दो तीन चार पाँच और ये छह। तो कौन कौन सा टच करा है यहाँ से देखो आप, बांसवाड़ा, ठीक है, बांसवाड़ा के बाद हम तो चले तो डूंगरपुर, डूंगरपुर के बाद हम देखें तो उदयपुर, सलूम्बर नहीं करता है ना, फिर करता है आपके सिरोही, सिरोही के बाद देखो आप क्या करता है सांचौर, सांचौर के बाद आपके बाड़मेर, ठीक है। तो सबसे लंबी सीमा कौन बनाता है, मध्य प्रदेश। सबसे छोटी कौन बनाता है, पंजाब, 89 किलोमीटर की, ठीक है। अब एक चीज और अपन यहाँ पे लिखते हैं, इसको मिटा देते हैं क्योंकि नक्शे से पढ़ने में क्या अलग ही मजा है, तो अपन इसको क्या है कि यहाँ से मिटा देते हैं, यहीं पे लिखेंगे फिर अपन सारी चीजें, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं। ये देखो, अब देखो नई चीज, नई चीज क्या है इसके अंदर, ये देखो। अब ऐसे दो दो जिले हैं जो द-, ऐसे जिले जो दो राज्यों के साथ सीमा बनाते हैं, तो दो राज्यों के साथ, दो राज्यों के साथ सीमा कौन कौन बनाते हैं, दो राज्यों के साथ सीमा कौन बनाते हैं ऐसे जिले। तो ये देखो आप, आपके ये देखो आप, सबसे पहले तो हम बात करें हनुमानगढ़ की, तो हनुमानगढ़ आपके पंजाब और हरियाणा दोनों के साथ सीमा बना रहा है। तो हनुमा-, हनुमानगढ़ कौन सा, यहाँ पे लिख लो हनुमानगढ़, हनुमानगढ़, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं तो हम नीचे आते हैं, देखो यहाँ पे ये आ रहे हैं आपके डी, डी बनाता है आपके उत्तर प्रदेश और हरियाणा के साथ, ठीक है, ये लो डी। उसके बाद हम बात करें तो फिर है धौलपुर, दिख रहा है ये धौलपुर रहा है ना। उसके बाद हम बात करें तो वो है आपका बांसवाड़ा, ठीक है। तो हनुमानगढ़ कौन कौन से दो के साथ बनाता है? हनुमानगढ़ देखो ये पंजाब और हरियाणा, पंजाब और हरियाणा। डी, डी किसके बाद साथ बनाता है? हरियाणा और आपके यूपी। धौलपुर किसके साथ बनाता है? धौलपुर बनाता है आपके यूपी और एमपी, ठीक है। और बांसवाड़ा किसके साथ? एमपी और आपके गुजरात, ठीक है। समझ में आ गया? आ गया समझ में? ये इस तरह से है हमारा ये वाला जो आपके आ, दो दो राज्य, दो राज्यों के साथ जो है सीमा बनाते हैं। अब देखो कुछ ऐसे एक्स्ट्रा फैक्ट हैं, उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो वो फैक्ट क्या है वो देखो आप। सबसे पहले तो ये है कि अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय जैसे मैंने आपको बताया अंतरराष्ट्रीय जिले, इनकी संख्या कितनी है? पांच। अंतरराज्यीय जिले, अंतरराज्यीय जिले इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या आपके पच्चीस, ठीक है, कितनी है? पच्चीस, ठीक है। इसके बाद देखो वो, वह जिले जो अंतरराष्ट्रीय और अंतरराज्यीय दोनों सीमा बनाते हैं। क्या? अंतरराष्ट्रीय और अंतरराज्यीय दोनों सीमा बनाते हैं। तो कौन से जिले जो अंतरराष्ट्रीय और अंतरराज्यीय, वह अंतरराज्यीय सीमा बनाते हैं, कौन कौन से हैं वो? वो है आपके गंगानगर और आपके बीकानेर। कैसे? ये देखो आप, गंगानगर और आपके गंगानगर है और कौन सा है? बीकानेर। सॉरी बीकानेर नहीं आएगा ना यहाँ पे, बीकानेर आएगा नहीं, यहाँ पे आएगा बाड़मेर, यहाँ पे आएगा बाड़मेर। ये देखो आ, यहाँ पे देखो ये है गंगानगर, ये अंतरराष्ट्रीय सीमा भी बना रहा है और पंजाब के साथ अंतरराज्यीय सीमा भी बना रहा है, ठीक है। बीकानेर तो अब कहाँ है, अब तो देखो यहाँ पे दूसरा क्या है कि बाड़मेर है ना, बाड़मेर जो है ये जो है आपके बाड़मेर, ये आपके गुजरात के साथ भी सीमा बना रहा है और यहाँ पे पाकिस्तान के साथ भी बना रहा है। तो दो, दो जिले जो अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमा बना रहे हैं वो कौन कौन से? गंगानगर और बाड़मेर, ठीक है। अब देखो अंतर आंतरिक आंतरिक जिलों की संख्या कितनी है? आंतरिक जिले मतलब लैंडलॉक जिले हैं, उनकी संख्या है बाईस। बाईस जिले ऐसे हैं जैसे नागौर हो गया आपका, डिडवाना कुचामन हो गया, सीकर हो गया, जयपुर ग्रामीण हो गया, जयपुर हो गया। तो बाईस जिले ऐसे हैं जो ना तो अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं ना ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, ठीक है। वो ना ही अंतर्राष्ट्रीय बनाते हैं ना ही अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब देखो जिलों के आधार पर, जिलों के आधार पर राजस्थान का जो स्थान है वो हो गया है थर्ड। कौन सा स्थान हो गया जिलों के आधार पर स्थान? तीसरा। तीसरा कैसे हो गया कि पहले स्थान पर आता है यूपी, सेकंड स्थान पे आता है आपके एमपी और थर्ड स्थान पे आता है आपके राजस्थान। तो यूपी, एमपी और राजस्थान, ठीक है। तो कितने कितने जिले हैं यूपी में, कितने जिले मानते हो आप? यूपी में है आपके सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव जिले। एमपी में कितने? एमपी में पचपन जिले। तो राजस्थान में कितने? अब राजस्थान ही सर्वाधिक हो गया, कितने? पचास। तो कितनी अच्छी छलांग मारी, मतलब तैंतीस जिले से सीधा पचपन जिले जो आपके राजस्थान के अंदर हैं, सॉरी पचास जिले आपके राजस्थान के अंदर हैं। तो राजस्थान में हो गए पचास, एमपी में हो गए पचपन और यूपी में हो गए पिचहत्तर। तो तीसरे स्थान पर राजस्थान आता है, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है आपके कि आपकी जो है कुल जिले कितने हैं? पचास। कुल संभाग कितने हैं? कुल संभाग नए कितने बने? तीन। तो टोटल संभाग हो गए अभी दस, ठीक है। और कुल जिला परिषद कितनी हो गई फिर? जिला परिषद ध्यान रखना, जब जिले ही पचास हैं तो जिला परिषद कितनी होगी? हर जिले में एक परिषद तो हो गए ना, पचास जिला परिषद, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसके अंदर देखो ए, आपको मैं एक बात और बताऊं कि जो चूरू आपका जो जिला है वो पहले कौन से ना जिला संभाग में आता था? तो चूरू जो जिला है, चूरू जिला ये आता था आपके बीकानेर संभाग में, बीकानेर संभाग में आता था। और, और वर्तमान में ये जो चूरू जिला है वो कौन से संभाग में आता है? वो आता है आपके सीकर संभाग के अंदर। तो सीकर संभाग के अंदर आपके कौन कौन से जिले आते हैं? सीकर संभाग में आता है आपके एक तो चूरू, दूसरा झुंझुनू, तीसरा खुद सीकर, ठीक है। ये जो है आपके इसके अंदर आता है। ये देखिए मैंने संभाग का अलग ही बना रखा है इसके अंदर कि चूरू, झुंझुनू, सीकर और एक आपके ये नीम का थाना। तो ये चार जिले आपके सीकर संभाग के अंदर आते हैं। सीकर व झुंझुनू दोनों है ना जो जयपुर संभाग से निकलकर सीकर में गए। कौन कौन से? सीकर और झुंझुनू। पहले पता है आपको जयपुर संभाग में पांच जिले आते थे जिसमें सीकर और झुंझुनू भी आते थे। तो सीकर और झुंझुनू आपके जो है जयपुर जिले से बाहर निकलकर किस संभाग में गए? सीकर संभाग में गए, ठीक है। तो इसमें यह भी लिख लो कि सीकर और झुंझुनू जयपुर संभाग से अलग हुए हैं, जयपुर संभाग से अलग होकर सीकर संभाग में गए, सीकर संभाग में शामिल हुए, ठीक है। अब देखो बांसवाड़ा संभाग जो है उदयपुर संभाग से अलग होके बना है, ये बांसवाड़ा संभाग है आपका, ये बांसवाड़ा संभाग है, ये संभाग वाला हम देखते हैं नीचे इसके अंदर, ये बांसवाड़ा संभाग है, ये है उदयपुर संभाग से अलग हुआ है। इसमें बांसवाड़ा संभाग की हम बात करें तो बांसवाड़ा संभाग, इसमें कौन-कौन से जिले आते हैं, ये आते हैं आपके डूंगरपुर, बांसवाड़ा, ठीक है, और उसके बाद आता है प्रतापगढ़। तो प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर, ये तीन जो है बांसवाड़ा जिले में, बांसवाड़ा संभाग के अंदर आते हैं और इसमें जो है उदयपुर संभाग से बांसवाड़ा अलग हुआ है, ठीक है। अब देखो ये आपका सबसे बड़ा जोधपुर संभाग, ये है आपका जोधपुर संभाग। और सब सबसे छोटे की हम बात करें, सबसे छोटा संभाग कौन सा है आपके, बांसवाड़ा। तो बांसवाड़ा कौन सा है, सबसे छोटा संभाग है। सबसे छोटा संभाग कौन सा है आपके, सबसे छोटा जो है आपके संभाग कौन सा है, बांसवाड़ा, ठीक है। और सबसे बड़ा संभाग की हम बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से, बड़े संभाग की बात करें तो बड़ा संभाग आपका कौन सा है, वो है आपके बड़ा संभाग जोधपुर संभाग, ठीक है। तो जोधपुर संभाग तो आपका सबसे बड़ा है और जो है आपके बांसवाड़ा संभाग सबसे छोटा है। अच्छा एक चीज और देखो, एक चीज क्या है इसके अंदर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कि दूदू और दूदू और सल, स, ये है ना आपके सलुम्बर, सलुम्बर और दूदू, इसमें मात्र एक एमएलए की सीट है, मतलब एक जो है आपकी विधानसभा की सीट है, एक एक मात्र एक एक विधानसभा की सीट वाले जिले हैं, सभा सीट, इतने छोटे जिले, मतलब एक विधानसभा क्षेत्र के बराबर जो है आपके ये एक ये है सीट, ठीक है। एक नेक्स्ट फैक्ट देखो कि सर्वाधिक तहसील की हम बात करें, सर्वाधिक तहसील किस जो है आपके आ, सबसे सर्वाधिक तहसील किस जिले में आती है, सर्वाधिक तहसील किस जिले में आती है, तो वो है आपके उदयपुर। कौन सी, उदयपुर जिला है, उसके अंदर सर्वाधिक तहसील आती है, तहसीलों की संख्या है आपके सोलह। तो इससे जो उदयपुर जिला है, ये आपकी जो उदयपुर जिला है इसके अंदर जो है सोलह तहसील आती है, ठीक है। तो ये है आपके जो है राजस्थान के नवीन जिले की स्थिति के बारे में चर्चा। इसके बाद हम कुछ फैक्ट लिख लेते हैं ताकि एग्जाम में जो है हमारे क्वेश्चन गलत नहीं हो। तो वो फैक्ट है, आप लिखिए।
देखो इसके अंदर जो है काफ़ी क्वेश्चन आते हैं यहाँ से, तो आप ये लिख लीजिए, जानकारी सामान्य जानकारी नहीं है, ये थोड़ा स्पेशल है। तो इसके अंदर देखो सबसे पहले हम बात करें तो संभाग आपके कितने हैं, संभाग है आपके 10, ठीक है। जिले कितने हैं, जिले हैं आपके कितने, 50, ठीक है। जिला परिषद की बात करें हम, जैसे जिला परिषद की हम बात करें तो जिला परिषद कितनी है जिलों के अनुसार, एक जिले में एक जिला परिषद, ठीक है। पंचायत समिति की बात करें, पंचायत समिति, तो पंचायत समिति की संख्या कितनी है आपके, 355, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बिल्कुल पूछा जा सकता है। और ग्राम पंचायतों की बात करें तो ग्राम पंचायत कितनी है आपके, ग्राम पंचायत है आपके टोटल 11,266। नगर निगम की बात करें तो नगर निगम कितनी थी पहले और अभी कितनी है वर्तमान में, तो पहले थी 10, अभी एक और बन गई है तो टोटल हो गई 11। नया कौन सा बना है, अलवर। अलवर जो है आपके नया नगर निगम बन गया है, ठीक है। नगर परिषद की हम बात करें तो नगर परिषद कितनी है, नगर परिषदें कितनी है आपकी, नगर परिषदें आपके छत्तीस, छत्तीस नगर परिषद हैं। अब हम बात करते हैं नगर पालिका की, तो नगर पालिका की संख्या कितनी है, वो है आपके दो सौ, सॉरी, एक सौ चौरानवे, है ना। इस तरह से टोटल जो आपने नगरीय निकाय हो गई, नगरीय निकाय, तो इनकी संख्या है आपके कितने टोटल, वो है आपके टोटल नगरीय निकायों की संख्या 253। ये वाला जो है इसको जोड़ लेना, 253 आपके आ जाएगा, ठीक है। संभाग कितने हैं, 10, जिले कितने हैं, 50, जिला परिषद कितने 50, पंचायत समिति 355, ग्राम पंचायत 11,266, नगर निगम 11, नगर परिषद 36, नगर पालिका आपके एक सौ चौरानवे और नगरीय निकाय टोटल कितनी है 253। नगरीय निकाय में आपके नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम, ये सारे जो है आपके आ गए इसके अंदर, ठीक है। और भी हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखो इसके अंदर <clears throat> राज्यसभा की सीट 10 है, लोकसभा की 25 है, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। कृषि जलवायु प्रदेश कितने हैं, कृषि जलवायु प्रदेश, कृषि पर, जलवायु प्रदेश कितने हैं आपके, 10 हैं। कितने हैं, 10 हैं, ठीक है। राष्ट्रीय उद्यान की बात करें हम तो राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं आपके, 3, ठीक है। अभ्यारण्य की बात करें, अभ्यारण्य की बात करें तो अभ्यारण्य कितने हैं हमारे यहाँ पे है जो वन्यजीव अभ्यारण्य वो है 27। कितने अभ्यारण्य हैं, 27, ठीक है, 27 अभ्यारण्य है। और जो है आपके, अ, tiger reserve, tiger reserve, Rajasthan में टाइगर रिजर्व की संख्या कितनी है आपके, 4। 4 कौन कौन से हैं, 3 का तो पता ही है आपको, एक तो है रणथंभौर, सरिस्का।
ठीक है, रणथंभौर सरिस्का और एक है मुकुंदरा, ठीक है, ये तो तीन थे ही। इसके अलावा एक बना है वो है रामगढ़ विषधारी, ठीक है। तो ये चार टाइगर रिजर्व हैं, ठीक है। तो ये है आपके लिए सामान्य जानकारी जिलों से रिलेटेड और अन्य फैक्ट हैं कुछ। तो यहाँ से जो है आपके इस क्लास को देखने के बाद आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन सही होंगे। आप देख लेना, आपका कोई भी एग्जाम हो, आरएस का एग्जाम हो, चाहे आपके जूनियर अकाउंटेंट का एग्जाम हो, या फिर अभी आपके कांस्टेबल का एग्जाम हो, या अभी जो दिसंबर तक जो भी एग्जाम होने वाले हैं, इस वाले वीडियो को देखने के बाद आपका जो है एग्जाम जो है क्लियर, मतलब एग्जाम के दो से तीन क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि तीस से पैंतीस मिनट का ये वीडियो है और तीस से पैंतीस मिनट में अगर आपके दो क्वेश्चन सही होते हैं तो मैं मानता हूँ इससे अच्छा कोई चीज़ आपको मिलने वाली नहीं है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही करेंगे। आ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके सपोर्ट करना, वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ और लाता रहूँगा, ठीक है। और हर, अ, डेली मैं आपको है ना एग्जाम तक, मतलब अब आने वाले जो भी एक महीना है उसके अंदर आपको हर डे, अ, डेली दस दस मिनट के या पंद्रह, दस से पंद्रह मिनट का कोई वीडियो डालूंगा जरूर, जो भी करंट अफेयर से रिलेटेड होगा। कुछ ऐसे फैक्ट होंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। दस मिनट में कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप वीडियो को देखना और कहीं, कहीं ना कहीं आपको उसका फायदा मिलेगा, ठीक है। अभी इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.